नमस्कार साथियों, दिसंबर का महीना आ चुका है और आप सब देख रहे होंगे कि आपके अडेनियम में डारमेंसी चालू हो गया होगा, यानी वो शीत निद्रा में जाने की तैयारी कर रहे होंगे। कई पौधे तो शीत निद्रा में चले ही गए होंगे। ऐसे ही अवस्था में मेरे ये देखिए इन अडेनियम के पत्ते झड़ रहे थे, तो मैं सोच रहा था कि ये सब डारमेंसी के कारण हो रहा था है करके। और जब मैंने ध्यान से इसके इनके स्टेम को देखा तो मेरे को ये कुछ खतरनाक चीज़ नज़र आई कि अंतर देखिए, स्टेम कुछ ब्लैक काला काला सा हो रहा है और उसमें कुछ फुंसी हो गई है, ऐसे उसके त्वचा में नज़र आई। देखिए इधर ये साबुत और स्वस्थ त्वचा है स्टेम का, और ऊपर में आपने देखा है कि वो उसमें कुछ बीमारी जैसे स्पष्ट नज़र आ रही है। तो पहले तो मैं इसको डारमेंसी का प्रॉब्लम समझ रहा था, पर ध्यान से देखा तो इसमें मुझे कुछ फंगस टाइप का नज़र आ रहा है और हल्का हल्का सफ़ेद सफ़ेद जैसे वाइट बग का प्रॉब्लम आता है, उसी तरह का प्रॉब्लम ये नज़र आ रहा है। इसके चलते पूरे मेरे नीचे जो छत में दस पंद्रह अडेनियम रखे हुए हैं, उन सब में यही प्रॉब्लम नज़र आ रहा है। देखिए ये सफ़ेद सफ़ेद धब्बा है, चिपका हुआ है स्टेम से, और जहाँ पे ये चिपका है उसके बाद से वो स्टेम कमज़ोर सा नज़र आ रहा है। और जहाँ जहाँ प्लांट के टिप में ये बीमारी नज़र आ रही है, वहाँ ये पत्ता को पत्ते को पूरा खाया है, यानी सूख गया है उसके प्रभाव के कारण। और देखिए ये बहुत बारीक सा वाइट बग नज़र यहाँ आ रहा है, जो सामान्य आंखों से नहीं दिख रहा है। कैमरा को मैं एकदम पास ले जा रहा हूँ तो ये वाइट बग नज़र आ रहा है। यानी कुल मिलाकर इन पूरे पेड़ों में और पेड़ के स्टेम में भी वाइट बग का ज़बरदस्त अटैक है ये, या वाइट वाइट बग जैसा ही कोई। देखिए ये यहाँ पे मेरे को फल फली मिल गई रहती, मगर ये वाइट बग ने छोटे छोटे नन्हे कोपल आ रहे हैं, उसको भी वाइट बग ने अटैक किया है। सीधा नहीं दिख रहा है वाइट बग जैसे और दूसरे आ, समय में बहुत सारा वाइट बग एक जैसे दिखता है, वैसा नहीं, ये बहुत बारीक कण में वाइट, देखिए वाइट बग का अटैक ही है। ये सफ़ेद सफ़ेद जो बिंदु बिंदु नज़र आ रहा है वो वाइट बग है। और आज मैंने इसमें इसको जब ध्यान दिया हूँ, इसके कारण कलियाँ भी सूख रही हैं। आप देखिए कलियाँ सूख रही हैं और जो डंठल हैं वो सूख रहे हैं या कमज़ोर हैं, इस तरीके से नज़र आ रहा था। तो मैं आज मेरे को लगा कि कोई फंगल अटैक है। पहले मेरे को इसमें फंगिसाइड डालना चाहिए करके, तो आज मैंने साफ डाला। ये देखिए वह कहीं कहीं ये वही वही वाइट बग जो बिंदु बिंदु नज़र आ रहा है वो अपना आकार बढ़ाकर चिपचिपा पदार्थ जैसा रूप ले लिया, और जहाँ नहीं बढ़ा है वहाँ पर है सब जगह, सारे स्टेम में है, पूरे पेड़ में है। ये देखिए दो यहाँ फली मिल गई रहती, पर फली को पहले ही वो उसमें वाइट बग लग गया और वो दाग लगकर यहाँ नए कोपल को खा गया। देखिए तो कुल मिलाकर पूरा पेड़, यहाँ छोटे-छोटे मेरे पेड़ हैं, उसमें से भी कुछ ग्राफ्टेड अडेनियम को ये खा गया एक। ये देखिए इसमें आज ही मैंने फंगिसाइड लगाया और इसको सरवाइव करने कराने के लिए रखा हूँ। देखिए क्या होता है। डार्मेसी डार्मेंसी आ रही होगी तो पत्ते पीले होंगे, पर पत्ते जब सूख रहे हैं तो मान के चलें कि उसमें कोई बीमारी भी है। स्टेम में, पूरे स्टेम में बीमारी आ गई है और वो टिप की ओर जा रही है। तो मेरे को तो इसके बारे में ज्ञान नहीं है अभी, मैं सिर्फ इसमें साफ फंगिसाइड डाला हूँ। अब देखता हूँ साफ फंगिसाइड डालने से क्या इसका असर होता है। ये ऐसा क्रूशियल टाइम है अडेनियम के लिए कि ये डार्मेंसी का पीरियड है, ये सुसुप्तावस्था में जाने वाले हैं। ऐसे ही समय में इन इन पर ये फंगस का अटैक है तो इनको तो और वो कमज़ोर बना देगा। देखिए कलियां सूख रही हैं, झड़ रही हैं। तो आज मैंने इसमें साफ फंगिसाइड डाला है, हो सकता है कोई अच्छा असर इस पर हो। अभी पूरी तरीके से डार्मेंसी आई नहीं है, पेड़ में अभी पत्ते हैं। हो सकता है ये अपनी प्रक्रिया, इंटरनल प्रक्रिया चालू करे। फंगिसाइड इसको मिला है और उसके आधार पर पर ये ये फंगस जो यहाँ लगे देखिए सूख रहे हैं, टिप के पत्ते सूख गए हैं। इनके साथ लड़ाई करके ये इस ये जो फंगस लगा है उसको मार भगाए, ऐसा प्रयास है। और यदि इससे भी असर नहीं होगा तब फिर मैं इसमें कोई कीटनाशक डालूंगा। अभी सारी जहाँ जहाँ मेरे को फलियाँ आने वाली थी उन सब फलियों को इस आ, आ, क्या बीमारी है पता नहीं, ये इस बीमारी ने सब फलियों को, फलियाँ बनने वाली थी और उन सब को ये खा गया है। साथियों, आपके पास इस बीमारी से निजात दिलाने वाला कोई उपाय हो तो मुझे कमेंट कर बताएँ, ताकि इस dormancy पीरियड में मैं अपने Adenium को बचा सकूँ या स्वस्थ रख रख सकूँ। आज इतना ही। आप सबसे अनुरोध है कि Adenium के बारे में मैं निरंतर अपने अनुभव आप लोगों से शेयर इस चैनल के माध्यम से करता रहूँगा। तो मेरे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, नमस्कार, जय जोहार।